अक्सर भुताहा कहानियां सुनकर अधिकतर लोग डर जाते हैं पर उन में से कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो एक नए रुमांस के लिए ड्राउनी जगों की खोज में जाते हैं आसपास होने वाली असाधाराद गतिवीधियां अक्सर लोगों को डराती है जिसे लोगों में सबसे ज़्यादा सेंस नी फैलती है लेकिन अगर आपको भूतू से डर लगता है तो आप ऐसे अस्तानों पर जाने से बचें वे लोग जिने भुताहा जगों के सेर करना पसंद है उनके लिए हम पूने के उताहा जगों के बारे में आज आपको इस वीडियो में बताएंगे जहां आप डर से काप जाएंगे लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करके बिल आइकन को जरूर दबाएं विक्टरी थेटर पूने अक्सर रात के समय यहां के लाइब्रेरी में भूतों की आवाज आती है चलिए अलबर्टो मगूल के इस विचार में लाइब्रेरी सब्द को थेटर के साथ बदल देते हैं जी हां यहां बात कर रहे हैं पूने के विक्टरी थेटर के बारे में जहां सुब्य से साम तक फिल्में देखाए जाती है और दिन भर लोगों का उत्सा देखने लायक होता है वहीं इसके विप्रीत रात में यहां भूतों का उत्सा होता है आवाज करती कुर्षियां चर् गर केला पूने चलिए आज हम इतिहास को फिर से दोराते हैं आज के समय में सीगर केला परचिद परटक अस्तलों में से एक है जो पूने के पास ही लगबग 40 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है इस पुराने कीले की कई सारे ड्राउनी कथा कहानिया परचली थैं यहां के मु आजें हैं इस किले में युद के दवरान मारे गये थे इस प्रटकों और गहांवालों का कहना है कि उनहोंने कीले के इस चट्टान के पास जहां बस दुरखटना हुई थी वहां बच्चों के चीखने लगार पूने सनीवर वारा पिस्वाओं का महल पूने सहर में ही इस्तित है हाली में आई बाजी रव मस्तानी फिल्म ने इसे और परसिद दिलाई है हलांकि सनीवर वारा एक भुताहा अस्तान होने के लिए भी परसिद है जहां कई सारी असाधारर गतिवीदिया होने की बात होती है कहानियों के अनुसार यहां पेशवा बाला जी बाजी राव के बेटे नरायर राव की आवाज गुशती है ऐसा कहा जाता है कि इस किले में नरायर राव की हत्या की गई थी और हत्या से पहले उसके आखरी सब्द थे काका माला बचाओ मतलब काका मुझे बचाईए और यही सब्द इस किले में अब तक गूशती रहती है क्या आपने अंग्रेजी फिल्म एना बेले की एना बेले गुडिया देखी है आपको समझ में आही गया होगा की चंदर नगर में भी ऐसी एक गुडिया की तरह छोटी सी बच्ची के भूत को यहां देखा गया है इस आस्तान के निवास्यों का कहना है कि उन्होंने रात में एक छोटी सी बच्ची को सफित फ्राग पहने यहां घुमती हुए देखा है ऐसा कहा जाता है कि यह उस छोटी बच्ची की आत्मा है जो कुछ सालों पहले यहां के कंट्रेक्शन साइट पर मारी गई थी चंदर नगर को पूने के टाफ फाइब भुधा जगों में से एक माना जाता है खरकी युद का कबरिस्तान पूने खरकी की लड़ाई का युद छेतर था जो अंग्रिजों और मराठों के बीच लड़ी गई थी खरकी युद का कबरिस्तान खरकी युद में मारे गए कई करमचारियों को समर्पित है लोगों का कहना है कि युद में मारे गए सेंको की आत्माओं को भड़कते हुए इस कब्रिस्तान में देखा गया है ये अस्थान भी पूने की ड्राउनी जगों में से एक है जहां अगर आप पूने की बुधा यात्रा पर जा रहे हैं तो जरूर ही जाएं आप अगर इन जगों के यात्रा में जाना चाहते हैं तो बैक पैक कर निकल पढ़िए कुछ अलग नए रुमांचक और भ्यानक अनभावाले सफर में आज के लिए दोस्तो बस इतना है आसा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलूँगा दोस्तो एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार और खुदा आफिस दोस्तो